नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं सरकारी जॉब न्यूज़ और इस वीडियो में आपके लिए थर्ड वीक के करंट अफेयर की यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। साथ साथ स्टैटिक जीके भी आपका यहाँ पर कवर करेंगे क्वेश्चन से रिलेटेड, जिससे कि आपका जो क्वेश्चन है उससे रिलेटेड आपका स्टैटिक जीके भी कवर हो जाए। तो यहाँ पर हम 15 से लेके 21 जनवरी तक जो करंट अफेयर बने हैं उनकी यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से, जो आपके लिए राजनीति, केंद्र और राज्यों के फैसलों से रिलेटेड आने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपके लिए, तमिलनाडु विधानसभा ने राज्य की नौकरियों में भर्ती के लिए किस भाषा के पेपर को अनिवार्य बनाने के प्रावधान वाला विधेयक पारित किया है? तो तमिलनाडु से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो तमिल सिंपल सी बात है, वहाँ की लैंग्वेज क्या है? तो आप कहोगे तमिल वहाँ की लैंग्वेज है, तो तमिल भाषा को अनिवार्य करने की यहाँ पर बात हुई है। याद रखिएगा, तमिलनाडु की जो विधानसभा है उसने 13 जनवरी को एक विधेयक पारित किया, उसके माध्यम से तमिल को अनिवार्य बनाया गया है। तो जितनी भी भर्तियां होंगी उसमें तमिल भाषा अनिवार्य हो जाएगी, किसी ना किसी तरीके से उसका एग्ज़ाम लिया जाएगा आपसे। और भी बहुत सारे एग्ज़ाम्स बहुत सारे राज्यों में ये चीज़ चल रही है, जैसे कि आप असम देख सकते हैं, जैसे कि झारखंड देख सकते हैं, लेकिन वहाँ पर उन्होंने कंपलसरी नहीं किया है। उसके अल्टरनेटिव में भी कुछ लैंग्वेजेस को मतलब सिलेक्ट करते हैं, लेकिन चाहते हैं कि जो कैंडिडेट सिलेक्ट होकर आए उनकी रीजनल लैंग्वेज की उनको नॉलेज हो। ठीक, यहाँ पर हमने ना तमिलनाडु की बात की है, तो चलिए तमिलनाडु को डिटेल में जान लेते हैं। तमिलनाडु का गठन, मतलब तमिलनाडु को राज्य के रूप में 1956 को फॉर्म किया गया था। इसकी कैपिटल चेन्नई है। यहाँ के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन हैं और राज्यपाल आर एन रवि हैं। यहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट हैं, जिले हैं, वो 38 हैं। विधानमंडल यहाँ की एक सदनी है, मतलब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ विधानसभा है। विधानसभा में 234 सीट्स हैं, लोकसभा की सीट 39, राज्यसभा की 18 सीट यहाँ से आती हैं। इनके हाईकोर्ट को मद्रास हाईकोर्ट, मद्रास उच्च न्यायालय कहते हैं। और ये कहाँ पर अवेलेबल है? तो ये चेन्नई में अवेलेबल है। अगर नेशनल पार्क की बात करें तो Guindy national park, gulf of Mannar national park, Mudumalai national park, Mukurthi national park यहाँ के नेशनल पार्क हैं। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, उससे पहले मैप पर अगर आप तमिलनाडु को देखें तो आपको साउथर्न पार्ट पर तमिलनाडु दिख रहा होगा। भारत के इंटरनल बाउंड्री की बात करें तो आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और केरला के साथ ही बाउंड्री टच करता है। इसकी कोस्टल लाइन भी बनती है। भारत के टोटल 9 स्टेट ऐसे हैं जो कोस्टल लाइन बनाते हैं और 4 यूनियन टेरिटरी ऐसी हैं जिनकी कोस्टल लाइन बनती है, तो तमिलनाडु भी उनमें से एक है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है, विकासशील देशों को आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनवरी 2023 में किस परियोजना की घोषणा की? तो जो विकासशील देश है ना, उनको, उनके लिए प्रधानमंत्री जी क्या कर रहे हैं, अपने भारत की जो चिकित्सा है उनके आपदा के समय सहयोग करेंगे। तो इसका ना कुछ नाम रखा गया है। क्या नाम रखा गया है? तो आर्यो आरोग्य मैत्री। क्या? आरोग्य मैत्री, ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। तो आरोग्य मैत्री जो विकासशील देशों की मदद करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया, ध्यान रखेंगे। अगर बात करें भारत किस तरीके से, मतलब वहां की जो चिकित्सा है उसको बेहतर करने के लिए क्या काम करने वाला है, तो Bharat global south centre of excellence को खोलेगा। इससे क्या होगा? इससे वहां के जो चिकित्सक हैं उनकी यहां पर मदद की जाएगी। साथ साथ भारत के जो, भारत के जो हाई क्वालिटी के डॉक्टर्स हैं, हाई क्वालिटी की जो टेक्नोलॉजी है वो उनकी टेक्नोलॉजी को मदद करेगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, किस जिले को देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है? तो कोई और ये जिला हो ही नहीं सकता, सिंपल सी बात है, ये केरल का कोल्लम जिला है। अब ये संविधान साक्षर का मतलब क्या है? तो मैं आपको बता दूं, संविधान साक्षर का मतलब ये है कि वहां पर 10 साल से ऊपर के जितने भी बच्चे, जितने भी लोग, जितनी भी महिलाएं हैं, सभी को बेसिक स्ट्रक्चर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पता है। इसीलिए इसको कहा जा रहा है कि ये जो जिला है ये भारत का पहला ऐसा जिला है जिसको हमारे सभी राज्यों के सभी जिलों में पहला जिला बना जो कि कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बन पाया है। ध्यान रखिएगा, केरल के मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई है। ठीक, केरल की बात करें तो केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम है। केरल के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान, और ये आप यहां पर आप देख सकते हैं पिनरई विजयन साहब को, ये चीफ मिनिस्टर हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? तो ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी मतलब जो ब्लाइंड लोग हैं ना, उनको उन कोशिश करनी है कि उनका जो लाइफ है अच्छा हो सके। अच्छा कैसे होगा? अगर उनकी आंखों को दोबारा से रोशनी मिल जाए, उनकी आंखों का जो मैनेजमेंट है, मतलब आंखों का जो ट्रांसप्लांटेशन होता है ना, सिंपल सी बात है, आपको मालूम होना चाहिए कि आंखों का ट्रांसप्लांटेशन पूरी आंख नहीं दे दी जाती, आंख में सिर्फ एक पार्ट दिया जाता है, कॉर्निया। कॉर्निया पार्ट को जो ट्रांसप्लांट किया जाता है तो उसकी सुविधा बेहतर की जाएगी राजस्थान में। तो राजस्थान के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ये भारत का पहला स्टेट बना जिसने ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी को अपने यहां पर अपनाया है। ठीक, अब राजस्थान आप यहां पर मैप पर देख पा रहे होंगे। राजस्थान भारत के पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात के साथ बाउंड्री बनाता है। अगर इंटरनेशनल बाउंड्री की बात करें तो इस तरफ पाकिस्तान के साथ इसकी इंटरनेशनल बाउंड्री बनती है। ठीक, यहाँ के गवर्नर की बात करें तो कलराज मिश्र है, राजधानी यहाँ की जयपुर है और चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत हैं। ठीक, चलिए अब यहाँ से आपके लिए नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि हमारी एक बुक है जो कि Amazon पर बेस्ट सेलर, बेस्ट सेलर के रूप में नामित हुई है, तो आप इसको ज़रूर चेक कीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसको खरीदा है। आप यहाँ पर देख भी पाएंगे कि आप यहाँ पर अगर सर्च सर्च करेंगे सरकारी job news current affair book तो आपको इस तरीके से कुछ लिख कर आएगा। और मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, आप यहाँ पर देख पाएंगे बेस्ट सेलर, बेस्ट सेलर का इसको दर्जा मिला है। तो उम्मीद करेंगे आप इसको ज़रूर चेक कर लें, आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। ये हमारी बुक है और बहुत सारे एग्जाम्स हैं उसमें आपको ये मदद करेगी। 2022 का पूरा करंट अफेयर डिटेल में आपको यहाँ पर कवर किया गया है। ठीक, और जो जो हमारे मेंबरशिप मेंबर मेंबरशिप जिन्होंने ली हुई है उनको एक्स्ट्रा सुविधाएं हमारी तरफ से मिल रही हैं। जैसे करंट अफेयर की जो PDF है, वीकली करंट अफेयर की PDF जो मैं पढ़ा रहा हूं उसकी, साथ साथ इसमें हमने बहुत सारे मॉक टेस्ट अवेलेबल करा रखे हैं अलग अलग एग्जाम्स के, साथ साथ बहुत सारी टेस्ट सीरीज यहाँ पर अवेलेबल हैं। और जो हमारी बुक है उसमें 20% का डिस्काउंट इन पर्सन्स को मिलेगा जो हमारी मेंबरशिप लेंगे। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजिएगा। और साथ साथ ये हमारा WhatsApp नंबर है, कोई प्रॉब्लम होती है तो इस पर आप अपनी प्रॉब्लम को बता सकते हैं, हम सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। चलिए अब बात करते हैं नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चन में। पहला क्वेश्चन है और पहला क्वेश्चन ही आरबीआई ने अप्रूवल दिया है। क्या क्वेश्चन है? आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसको, किसके नाम को मंजूरी दी? तो आरबीआई ही नॉर्मली जो बैंक्स होते हैं उनके एमडी और सीईओ की मंजूरी देता है। और पेटीएम पेमेंट बैंक में किसको? तो आंसर होगा सुरिंदर चावला। सुरिंदर चावला जिनको बहुत लंबा एक्सपीरियंस है बैंकिंग सेक्टर का, इनको पेटीएम में, पेटीएम पेमेंट बैंक में सीईओ और एमडी के रूप में अपॉइंट किया गया, आरबीआई के द्वारा मंजूरी दी गई। अब पेटीएम की बात करें तो इसके संस्थापक और सीईओ विजय शेखर शर्मा हैं। इन्होंने 2010 में इसको फाउंड किया था। मुख्यालय इसका नोएडा है। लेकिन अगर पेटीएम पेमेंट बैंक की बात करें तो इसको फाउंड किया गया था 2015 में। कब? 2015 में। और यहां पर ही एमडी और सीईओ बने हैं सुरिंदर चावला जी। ठीक, चलिए आगे बात करें।
तो अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने नया उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, जिसको deputy NSA national security adviser भी हम कहते हैं, किसे नियुक्त किया है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डिप्टी डिप्टी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसको अपॉइंट किया गया? तो ये ना बीएसएफ में डीजी थे इससे पहले, कौन? पंकज कुमार सिंह। याद रखिएगा अभी रिसेंटली में ये रिटायर भी हुए हैं और अब इनको डिप्टी एनएसए बना दिया गया है। आप इनको यहां पर देख सकते हैं और अब ये डिप्टी एनएसए के रूप में काम करेंगे। टोटल इस समय पर चार एनएसए हो चुके हैं इंक्लूडिंग हिम। इनको इंक्लूड करके आप हमारे पास कितने एनएसए हो चुके हैं? चार। अगर बात करें इस समय पर डिप्टी एनएसए चार हो चुके हैं। अगर बात करें एनएसए कौन है, तो अजीत डोवाल साहब, आप जानते होंगे अजीत डोवाल साहब हमारे एनएसए हैं। ये है डिप्टी एनएसए। टोटल कितने हो गए? चार। ठीक, चलिए आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है, देश के पहले हाई कोर्ट का नाम बताएं जहां दो दंपत्ति जज अपॉइंट हुए हैं। तो दो दंपत्ति जज मतलब हस्बैंड वाइफ, हस्बैंड वाइफ, मतलब दो लोग हो चुके हैं। तो ऐसा कौन सा हाई कोर्ट है? आपको बता दूं यह हाई कोर्ट है राजस्थान हाई कोर्ट। कहां अवेलेबल है ये? राजस्थान हाई कोर्ट जोधपुर में अवेलेबल है। जिस जिस हाई कोर्ट के ना कैपिटल में, जो हाई कोर्ट कैपिटल में नहीं होता, जिस राज्य का हाई कोर्ट कैपिटल में नहीं होता, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि राज, राजस्थान की कैपिटल है जयपुर और ये जोधपुर में अवेलेबल है। यहीं पर दो दंपत्ति यहाँ पर अपॉइंट हुए हैं जो कि हस्बैंड वाइफ हस्बैंड वाइफ हैं। भारत में टोटल कितने हाई कोर्ट हैं? तो आपको बता दूं भारत में टोटल 25 हाई कोर्ट्स हैं। अब आप कहेंगे 28 स्टेट्स, 8 यूनियन टेरिटरी से 25 हाई कोर्ट्स। बिल्कुल, बहुत सारे राज्य हैं एक ही हाई कोर्ट के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि गुवाहाटी हाई कोर्ट आपको पता होगा असम में अवेलेबल है, लेकिन उस वो नागालैंड और साथ साथ अरुणाचल प्रदेश के केसेस को भी हैंडल करता है। अगर आप जानते हो कलकत्ता हाई कोर्ट भारत का सबसे पहला हाई कोर्ट कौन सा है? कलकत्ता हाई कोर्ट। तो कलकत्ता हाई कोर्ट क्या कहां पर अवेलेबल है? पश्चिम बंगाल। यहां नहीं है, पश्चिम बंगाल यहां है, पश्चिम बंगाल में अवेलेबल है। तो ये अंडमान निकोबार के केसेस को भी हैंडल करता है। तो बहुत सारे जो एक हाई कोर्ट है बहुत सारे यूनियन टेरिटरी और एक से ज़्यादा स्टेट्स को हैंडल कर सकता है। इसीलिए भारत में टोटल 25 हाई कोर्ट्स हैं जो कि अलग-अलग राज्यों को मर्ज करके बना दिया गया है। समझ रहे हैं आप? ठीक, चलिए तो यहाँ पर याद रखिएगा दो दंपत्ति हैं, इकलौता ऐसा हाई कोर्ट है, याद रखेंगे। अब यहाँ से हम आर्थिक से रिलेटेड क्वेश्चंस की बात करने वाले हैं। तो आर्थिक से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन कौन सा है? तो एनपीसीआई National payment corporation of India के अनुसार कितने देश ने एनआरआई इंटरनेशनल मोबाइल नंबर का इस्तेमाल करके यूपीआई का इस्तेमाल कर सकेंगे? मतलब मतलब अभी ना अगर एनआरआई से कह दिया जाए कि आप अपना नंबर लीजिए वहां का और यूपीआई यूज़ कीजिए, नहीं कर पाएंगे। मतलब जो भारत से बाहर रह रहे हैं, भारत के बाहर का नंबर है, वो नहीं यूज़ कर पाएंगे। लेकिन भारत सरकार ने और एनपीसीआई ने यहाँ पर कोशिश की है कि एनआरआईज को एक्स्ट्रा सुविधा दी जाए, क्योंकि उन्होंने यहाँ पर रिक्वेस्ट डाली थी। तो ध्यान रखिएगा, टोटल 10 देश ऐसे हैं जहाँ के एनआरआईज अब अपने फॉरेन नंबर का यूज़ करके यू जो एन एनपीसीआई का यूपीआई है उसको यूज़ कर पाएंगे। ठीक, अब इसमें होगा क्या, देखिए इसमें होगा ये कि उनके पास ना दो प्रकार के अकाउंट होने चाहिए। कौन से? एनआरई, कौन सा? एनआरई, और एक है एनआरओ। ये दो अगर अकाउंट है उनके पास तो अपने फॉरेन नंबर का यूज़ करके वो इसको मतलब यूपीआई को यूज़ कर सकते हैं। क्या है ये एनआरई? नॉन रेजिडेंट एक्सटर्नल, मतलब मतलब ये कि अगर वो बंदा जो एनआरआई है वो बाहर रह रहा है, अपनी कमाई को भारत के किसी बैंक में रखता है, तो वो जो अकाउंट होगा उसको कहेंगे नॉन रेजिडेंट एक्सटर्नल। ठीक, और एनआरओ क्या है? एनआरओ वो है, मान लो एनआरआई बाहर रह रहा है और जो उसकी संपत्ति भारत में होगी तो उससे कुछ अगर उसको कमाई होती है तो पैसा कहाँ रखेगा? वो रखेगा अपने भारत के किसी बैंक में, तो उस अकाउंट को क्या कहेंगे? एनआरओ। ध्यान रखिएगा, दोनों चीज आपको पता होनी चाहिए। एनआरओ का मतलब नॉन रेजिडेंट ऑर्डिनरी है। ठीक, उम्मीद करता हूं आपको पता होगा, भारत के दस, दस, भारत ने 10 देशों के एनआरआईज को ये सुविधाएं दी हैं। अप्रैल के बाद इसको स्टार्ट कर दिया जाएगा। ठीक, अब यहां पर आप पूरी लिस्ट देख पाएंगे, ये 10 देश हैं जिनको सुविधाएं मिली है, जिनके एनआरआईज को सुविधाएं मिली हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो हैदराबाद के किन मकबरों के संरक्षण और जीर्णोद्धार के लिए अमेरिकी सरकार ने दो लाख पचास हजार डॉलर मतलब 2 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता देगी। तो अमेरिका ने अनाउंस, अमेरिका सरकार ने अनाउंस किया है। तो ध्यान रखिएगा, ये पैगाह के मकबरे, कहाँ? पैगाह के मकबरे जो कि तेलंगाना की हैदरा, तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद में अवेलेबल है, उसके जीर्णोद्धार मतलब कि अगर उसमें कुछ टूटा फाटी हो गई है, उसमें कुछ डेवलपमेंट की ज़रूरत है, तो उसके लिए अब इस पैसे को खर्च किया जाएगा, जिससे कि इसका जो अस्तित्व है वो बचाया जा सके। तो ध्यान रखिएगा, पैगा, पैगाह के मकबरे जो कि हैदराबाद में अवेलेबल है, अमेरिका ने दो लाख पचास हज़ार डॉलर मतलब 2 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता इसको इन इस जगह को अब मिलने वाली है। ठीक, चलिए यहाँ पर आप तस्वीर देख सकते हैं। और अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, ऑक्सफैम की रिपोर्ट के अनुसार भारत के कितने प्रतिशत अमीरों के पास देश की 40% से अधिक संपत्ति है? तो ऑक्सफैम ने रिपोर्ट जारी की जिसमें 40% से अधिक संपत्ति कितने लोगों के पास है भारत में? तो आंसर होगा सिर्फ और सिर्फ एक परसेंटेज। एक परसेंटेज लोग, मतलब भारत की अगर जनसंख्या मान लें 130 करोड़ है तो एक परसेंटेज आप निकाल सकते हैं। सिर्फ उतने लोगों के पास 40 परसेंटेज पैसा है ऑक्सफैम की रिपोर्ट के अनुसार। ध्यान रखिएगा, ऑक्सफैम ने एक रिपोर्ट जारी की, survival of the richest the India story. इसके अंतर्गत भारत के जो अमीर हैं वो कोरोना महामारी के समय पर भी अमीर होते गए और साथ-साथ हमारे भारत में अरबपतियों की संख्या बढ़ी है इस कोरोना वायरस के समय पर। तो उनके अकॉर्डिंग भारत रेगुलरली जो गरीब था वो और गरीब हो रहा है, जो अमीर था वो और अमीर हो रहा है। आप इसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं। देख लीजिए 2020 में आपको पता होगा कोरोना आया, उस टाइम पर 102 अरबपति थे, उसके बाद 2022 हुआ, उसमें अरबपतियों की संख्या बढ़ गई। तो ऑक्सफैम ने रिपोर्ट जारी की है, ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूं आपने पढ़ा होगा थोड़ा बहुत और आपको पता चला होगा यहां पर रिवीजन के माध्यम से। ठीक, चलिए आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन आएंगे सैन्य अभ्यास से रिलेटेड। तो सैन्य अभ्यास में पहला क्वेश्चन है आपके लिए, भारत और किस देश के बीच नौसैनिक अभ्यास वरुण 2023 आयोजित हुआ? तो वरुण 2023 भारत और किस किस देश की जो नौसेना के बीच होता है? तो आंसर होगा भारत और फ्रांस के बीच में इसको ऑर्गेनाइज कराया गया। कहां ऑर्गेनाइज कराया गया? तो पश्चिमी समुद्र तट है, अमेरिका के बगल में पैसिफिक ओशियन है, वहां पर इसको ऑर्गेनाइज कराया गया। कब ऑर्गेनाइज कराया गया? तो 16 जनवरी से लेकर 20 जनवरी तक इसको ऑर्गेनाइज कराया गया। फ्रांस की बात करें तो भारत के जो रिलेशन है फ्रांस से बहुत अच्छे हैं और भारत सिर्फ और सिर्फ ये वरुण एक्सरसाइज नहीं करता है, भारत साथ साथ शक्ति युद्ध अभ्यास जो कि थल सेना हमारी करती है, वायुसेना गरुड़ युद्ध अभ्यास फ्रांस के साथ करती है। तो भारत फ्रांस के साथ काफ़ी एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करता है। अगर बात की जाए हमारे नौसेना प्रमुख की तो उनका नाम है एडमिरल आर हरि कुमार। ठीक, फ्रांस की बात करें तो फ्रांस की कैपिटल पेरिस है, यूरो यहाँ की करेंसी है, प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन है। ध्यान रखिएगा ये रिसेंटली में अपॉइंट होकर सेकंड टाइम के लिए आए हैं। प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो एलिजाबेथ बॉर्ने हैं। ठीक, चलिए आगे बात करें, अगले क्वेश्चन आपके लिए है इवेंट से रिलेटेड। तो इवेंट से रिलेटेड में अब पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी ने जनवरी 2023 को दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज को हरी झंडी दिखाई, इसका नाम बताएं। तो जो जो ये रिवर क्रूज है दुनिया का सब, दुनिया की सबसे लंबी, सबसे लंबी मतलब सबसे लंबी डिस्टेंस ट्रेवल करने वाला है, इसका नाम क्या होगा? तो नाम है इसका एमवी गंगा विलास। क्या? एमवी गंगा विलास, ध्यान रखिएगा थर्टींथ जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा दुनिया की सबसे लंबे रिवर क्रूज को हरी झंडी दिखाई गई है। उन्होंने इसको हरी झंडी वर्चुअली माध्यम से दिखाई है। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा लग्जरियस है और सबसे ज़्यादा लंबी दूरी तय करने वाला है। साथ-साथ भारत के वाराणसी से इसको इनॉग्रेट किया गया और बांग्लादेश से होता हुआ ये जाएगा कहाँ? ये असम पर पहुंचेगा। कहाँ? असम में पहुंचेगा, ध्यान रखिएगा। अब बात करें ये कौन-कौन से वाटरवेज में ट्रेवल करेगा, तो वाटरवेज वन और वाटरवेज टू में ये ट्रेवल करने वाला है। आपको पता होना चाहिए भारत का सबसे बड़ा वाटरवेज, नेशनल वाटरवेज कौन सा है, तो आंसर होगा एन वी वन, मतलब नेशनल वाटरवे वन। ठीक, ध्यान रखिएगा। अब यहां पर बात की जाए तो कितने स्थल को ट्रेवल करने वाला है, तो टोटल इक्यावन दिनों की इसकी ट्रेवलिंग होगी और बहुत सारे जो यूनाइटेड नेशन ने स्थल घोषित किए हुए हैं, जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किए हैं, उनमें ट्रैवल करने वाला है। टोटल 51 डेज की इसकी पूरी ट्रैवलिंग होगी। यहां पर बात की जाए तो किन किन राज्यों पे जाने वाला है, तो मैंने आपको बता दिया उत्तर प्रदेश से स्टार्ट होगा और असम तक ये पहुंचेगा, बंगाल, पश्चिम बंगाल और फिर उसके बाद बांग्लादेश से होता हुआ। बात की जाए उत्तर प्रदेश की, क्योंकि हमने उत्तर प्रदेश की यहां पर चर्चा की है, तो उत्तर प्रदेश को रिवाइज कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश का राज्य के रूप में गठन 1950 को हुआ था। लखनऊ इसकी कैपिटल है, 75 इसके डिस्ट्रिक्ट हैं। आनंदीबेन पटेल यहाँ की राज्यपाल या गवर्नर है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। उप मुख्यमंत्री भी यहाँ पर दो हैं, कौन-कौन से? केशव प्रसाद मौर्य और उसके साथ साथ ब्रजेश पाठक। विधायिका यहाँ की द्विसदनी है। द्विसदनी मतलब यहाँ पर विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। परिषद में यहाँ पर 100 सीट्स हैं और विधानसभा में यहाँ पर 403 सीट्स हैं। राज्यसभा में सबसे ज़्यादा सीट यहीं से आती हैं 31, और लोकसभा में सबसे ज़्यादा सीट यहीं से आती हैं 80, 80। क्यों आती हैं? जनसंख्या वाइज डिवाइडेड है, इसलिए जनसंख्या उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा है। मैप पर देखें तो भारत के सभी स्टेट्स के कंपेयर में सबसे ज़्यादा राज्यों के साथ ही बाउंड्री टच करता है। कितने राज्य? तो टोटल 8 स्टेट्स हैं और एक यूनियन टेरिटरी के साथ इसकी बाउंड्री टच होती है। साथ साथ एक इंटरनेशनल बाउंड्री भी इसकी लगती है। कौन कौन से हैं तो आप काउंट करिएगा। यहां पर उत्तराखंड है, यहां पर हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। टोटल राज्य कितनी हो गए? 8 राज्य हो गए। एक यूनियन टेरिटरी नई दिल्ली है और इंटरनेशनल बाउंड्री नेपाल के साथ इसकी लगती है। आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है, मौसम की भविष्यवाणी की सटीकता के लिए देश को डॉपलर वेदर रेडार नेटवर्क के किस वर्ष तक कवर कर दिया जाएगा? तो वेदर रडार नेटवर्क से कब तक इसे कवर किया जाएगा, ये अनाउंसमेंट किसके द्वारा की गई? तो जितेंद्र सिंह इस समय पर हमारे ये साइंस और टेक के मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई। तो पृथ्वी विज्ञान के मिनिस्टर के द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई। और आपको बता दूं ये कवरिंग 2025 तक होने वाली है। कब तक? 2025 तक। जो डॉपलर इफेक्ट के माध्यम से यहाँ पर हवा में कितना पानी अवेलेबल है उसको चेक किया जाएगा, जिससे कि ज़्यादा ज़्यादा सटीकता से पता लगाया जाएगा कि जो एनवायरनमेंट है उसमें क्या परिवर्तन आने वाला है। तो पहले से ही मौसम विभाग बता देगा कि भाई यहाँ पर ये प्रॉब्लम हो सकती है, यहाँ पर ये प्रॉब्लम, तो पहले ही उससे बचा जा सकेगा। डॉपलर रडार सिस्टम का ये यूज़ करने वाला है। ठीक, अगर ये डॉपलर रडार सिस्टम की बात करें तो भारत में इसका डेवलपमेंट किस प्रकार से हुआ, तो आपको बता दूं 2013 में ये 15 थे, 2023 में ये 37 हो गए, 2025 में ये 62 हो गए। तो 62 ही भारत की पूरी बाउंड्री को कवर करने के लिए चाहिए। तो इसीलिए ये अनाउंस किया गया है कि 2025 तक इस पूरे सिस्टम को हम डेवलप कर लेंगे। कितने? 62 डॉपलर रडार सिस्टम को डेवलप किया जाएगा 2025 तक। भारतीय मौसम, अगर मौसम विज्ञान विभाग की बात करें तो इसका डेवलपमेंट, इसको फाउंड किया गया था 1875 में। मुख्यालय इसका नई दिल्ली है और मृत्युंजय महापात्रा इसके इस समय पर महानिदेशक हैं। ठीक, अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए खेल से रिलेटेड। तो खेल से रिलेटेड में सबसे पहला क्वेश्चन है हॉकी इंडिया से। तो हॉकी इंडिया ने F I H, F I H का मतलब international hockey federation, Odisha hockey पुरुष विश्व कप 2023 के लिए पहले मेटावर्स को लॉन्च किया। इसका नाम बताएं। तो मेटावर्स क्या है इसके बारे में थोड़ा बताता हूं, लेकिन आपको पता होगा इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन भारत के ओडिशा में अपना पुरुष का विश्व कप 2023 ऑर्गेनाइज करा रहा है। तो जो भी मेटावर्स उन्होंने लॉन्च की है उस वो उसका नाम क्या है? उसका नाम है हॉकीवर्स। ये क्या करेगा? तो ये घर पर बैठे हुए जो दर्शक हैं उनको स्टेडियम का लुत्फ उठवाएगा, मतलब घर से बैठे वर्चुअली माध्यम से वो स्टेडियम का लुत्फ उठा, उठा सकेंगे। ये काम करने वाला है हॉकीवर्स। याद रखिएगा, जो इसको मतलब भारत में जो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा विश्व कप ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है वो 13 से लेकर 29 जनवरी तक हो रहा है। ठीक, चलिए आगे बात करें।
तो हॉकी इंडिया की बात कर लें, हॉकी इंडिया की स्थापना 2009 में हुई। अध्यक्ष चेयरमैन इसके कौन है? आंसर होगा दिलीप तिर्की। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की बात करें तो 1924 में इसको फाउंड किया गया। मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है और इसके अध्यक्ष तैयब इकराम है। ठीक, चलिए आगे बात करेंगे। अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए अवार्ड से रिलेटेड। तो अवार्ड से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है मिस यूनिवर्स का। मिस यूनिवर्स 2022 विजेता का नाम बताएं। तो मिस यूनिवर्स 2022 की विजेता का विजेता कौन है? तो आंसर होगा R Bonney Gabriel. Are Bonnie Gabriel, इनकी आप बात, इनको आप देख रहे हैं, ये अमेरिका से बिलोंग करती हैं और जो मिस यूनिवर्स का जो पूरा फंक्शन था इसको अमेरिका में ही ऑर्गेनाइज कराया गया। भारत की बात करें तो मिस यूनिवर्स और मिस वर्ल्ड, मिस यूनिवर्स वैसे स्टार्ट किया गया था कब से? तो आपको ध्यान रखना है मिस यूनिवर्स स्टार्ट हुआ था 1952 से और अगर मिस वर्ल्ड की बात करें तो 1951 से स्टार्ट हुआ था। भारत की टोटल 6 सुंदरियां मिस वर्ल्ड का खिताब जीत चुकी हैं और भारत की टोटल 3 सुंदरियां मिस यूनिवर्स का खिताब जीती हैं। यहां पर अगर नाम की चर्चा करें तो मिस यूनिवर्स भारत की पहली महिला बनी थी सुष्मिता सेन 1994 में और अगर मिस वर्ल्ड में पहली महिला की बात करें तो रीता फारिया ऐसी पहली महिला थी जो 1966 में बनी थी। दो बार ऐसा हुआ जब भारत को मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स दोनों का खिताब मिला। कब? 1994 में सुष्मिता सेन और ऐश्वर्या राय, इन दोनों ने एक ही साल दोनों खिताब जीत लिए और 2000 में जब लारा दत्ता और प्रियंका चोपड़ा, इन दोनों ने इस खिताब को जीता है। अगर रिसेंट की बात करें तो मिस यूनिवर्स बनी है 2021 में हरनाज संधू। अगर मिस वर्ल्ड की बात करें तो आखिरी मानुषी छिल्लर बनी थी 2017 में। चलिए आगे बात करें तो अगले क्वेश्चन है आपके लिए इंडेक्स से रिलेटेड। तो इंडेक्स में पहला क्वेश्चन है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट की लिस्ट में पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो दुनिया में पासपोर्ट की रैंकिंग में सबसे पहले स्थान पर कौन है? आंसर होगा कोई और नहीं, बहुत टाइम से रह रहा है, पांचवी बार लगातार हुआ है, जापान। जापान यहां पर पहले पोजीशन पर है। याद रखिएगा जापान का पासपोर्ट, जापान के पासपोर्ट का यूज करके आप 193 देशों में फ्री वीजा जा सकते हैं। अगर दूसरे नंबर पर बात करें तो सिंगापुर और दक्षिण कोरिया है जिनके पासपोर्ट का यूज करके 192 देशों में जा सकते हैं। ठीक, अगर यहां पर भारत की बात की जाए तो भारत की रैंकिंग क्या है? तो भारत की रैंकिंग इसमें 85 है। ध्यान रखिएगा भारत की रैंकिंग 85 है और जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है ये तीन-तीन महीनों में जारी होता है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के बोर्ड के आंकड़ों में पीएम 2.5 पार्टिकल के स्तर के अनुसार वर्ष 2022 में भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा था? तो 2.0 पर्टिकुलेट मैटर के अकॉर्डिंग बात की जा रही है। इसमें दिल्ली सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड था, लेकिन अगर हम बात करें पीएम टेन की, तो पीएम टेन के अकॉर्डिंग गाजियाबाद सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड है। ठीक है, दोनों अलग-अलग कैटेगरी बनाई गई थी, उसके अकॉर्डिंग पॉल्यूशन की बात यहाँ पर की गई है। अगर 2.5 पीएम 2.5 की बात करें तो दिल्ली पहले पर, दूसरे पर फरीदाबाद, तीसरे पर गाजियाबाद का नंबर आता है। पीएम टेन की तो मैंने आपको बता दिया कौन, गाजियाबाद उस पर टॉप पर था। ठीक, चलिए आगे बात करेंगे। अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए निधन से रिलेटेड। तो निधन से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है शरद यादव का निधन 75 वर्ष की आयु में 12 जनवरी 2023 को हो गया। वह किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थे? तो जो ये पर्सन है ना शरद यादव, ये राजनीति क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, लेकिन आपको बता दूं कि ये इकलौते ऐसे सांसद रहे हैं जिन्होंने तीन अलग-अलग राज्यों से सांसद का जो पद है, सांसद की जो सीट है वो जीती है। कहां-कहां से? तो मध्य प्रदेश के तो ये रहने वाले हैं ही, और उत्तर प्रदेश से भी जीते, बिहार से तो ये प्रचलित, प्रचलित थे। तो ध्यान रखिएगा ये ऐसे इकलौते पर्सन हैं जो कि तीन, तीन राज्यों से सांसद बने हैं। ठीक, अभी इनका रिसेंटली 12 जनवरी 2023 में इनका निधन हो गया। ठीक, अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए विदेश से रिलेटेड। तो विदेश से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है, उज्बेकिस्तान में कफ सिरप पीने से 19 बच्चों की मौत के बाद WHO world health organisation ने भारत की किस कंपनी के दो सिरप बच्चों को नहीं पिलाई पिलाए जाने योग्य बताया है? तो ये मेरियम बायोटेक, कौन? मेरियम बायोटेक के सिरप की यहां पर बात की गई है, जिसको WHO ने कहा है कि इन सिरप को बच्चों को आप ना पिलाएं। क्यों क्यों ना पिलाएं? देखिए ये जो दो सिरप हैं, सिरप का नाम बता दूं तो एम्ब्रोनॉल सिरप है और डॉक वन मैक्स सिरप है, जिसमें कौन सा मटेरियल मिलता है? तो एथिलीन ग्लाइकोल। जांच के बाद पता चला, WHO ने जब जांच की तो पता चला एथिलीन ग्लाइकोल मिला इसमें। एथिलीन ग्लाइकोल क्या होता है? वो ऐसा मटेरियल, ऐसा पदार्थ होता है जो कि मीठा कर देता है सिरप को, लेकिन अगर ज़्यादा मात्रा में मिला दिया जाए तो बहुत दिक्कत हो जाती है। इसीलिए बहुत सारे देशों ने इसको बैन भी किया हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज में इसे बैन किया हुआ है कि इसको आप सिरप में नहीं मिला सकते। लेकिन मरियन बायोटेक ने अपने इन सिरप में इसको मिला रखा था, ले बस अनबैलेंस तरीके से मिला रखा था, जिसकी वजह से बच्चों की मौत हो गई। ठीक, अब भारत ने भी क्या किया, भारत ने भी एक स्टेप उठाया और उत्तर प्रदेश के नोएडा में इसका पूरा पूरी कंपनी है, तो उन्होंने भी इसके लाइसेंस को सस्पेंड कर दिया है कि आप उत्पाद नहीं कर सकते अब। ठीक, चलिए आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है, किस देश में 60 वर्षों के बाद पहली बार जनसंख्या में गिरावट दर्ज हुई? अच्छा, मैं आपसे पूछूंगा कि दुनिया में सबसे ज्यादा जनसंख्या किस देश की है? आप कहोगे चाइना। अब चाइना के बाद भारत का नंबर आता है, लेकिन अगर आपसे कह दूं कि चाइना नंबर वन पर है और उसकी जनसंख्या डिक्रीज कर रही है तो आपको भरोसा नहीं होगा कि ऐसा तो हो नहीं सकता। लेकिन बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से चाइना की जनसंख्या डिक्रीज कर रही है और 60 सालों बाद ऐसा पहली बार देखा गया है कि इनकी जनसंख्या डिक्लाइन पर पहुंची है। तो चीन यहां पर आंसर बिल्कुल सही होगा। 1961 के बाद पहली बार पहली बार इनकी जनसंख्या गिरती हुई नजर आई। बहुत सारे रीजंस में कोरोना वायरस से होने वाली डेथ है, साथ साथ इनके जो नई पीढ़ी है वो वन चाइल्ड पॉलिसी को इतना दिल पर ले गई कि अब वो नई जनरेशन को डेवलप नहीं करना चाहती। बहुत सारे रीजंस हैं, आपने इसको डिटेल में उम्मीद करता हूं पढ़ लिया होगा। ठीक, चाइना की डिक्रीज हुई है और कई रिपोर्टों में यह भी बताया गया कि भारत टॉप पर पहुंच गया है। ठीक, चलिए आगे बात करें तो वन चाइल्ड पॉलिसी की आपको बता दूं, 1980 में इसको स्टार्ट किया था, 2015 में खत्म भी कर दिया, लेकिन अभी भी उसका कुछ फर्क नहीं पड़ा है। अगला क्वेश्चन है, यूएनएससी ने पाकिस्तान बेस्ड किस आतंकी संगठन के लीडर अब्दुल रहमान मक्की को वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है? तो जो रहमान मक्की है ये भारत भारत ने ना पहले ही इसको आतंकवादी घोषित कर दिया था, अमेरिका ने भी इसको आतंकवादी घोषित कर दिया था, लेकिन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में दिक्कत हो रही थी चाइना की वजह से। अब चाइना अभी दिक्कतों में है, भारत से उसके विवाद चल रहे हैं, जापान से विवाद कर रहा है और भी बहुत सारे देशों से, बहुत सारे पड़ोसियों से विवाद चल रहे हैं और साथ साथ कोरोना वायरस की वजह से पीड़ित है। इसीलिए इस बार पाकिस्तान का उसने साथ नहीं दिया और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत और यूएसए ने मिलकर जो ये आ, मक्की है इसको आतंकवादी घोषित, ग्लोबल आतंकवादी घोषित करा दिया है। ये कहां से, किस ग्रुप से बिलोंग करता था? तो लश्कर तैयबा ग्रुप से बिलोंग करता था, उसका ये चीफ था। ठीक, हाफिज सईद आपने सुना हो तो उसका ये रिश्तेदार है। ठीक, ध्यान रखिएगा, अब्दुल रहमान मक्की भारत में जो आतंकवादी हमले हुए हैं उनमें बहुत सारे हमलों में इसका नाम था, जैसे कि वर्ष 2000 में लाल किला में जो हमला हुआ, 2008 में रामपुर कैंप में जो हमला हुआ, 2018 में जम्मू कश्मीर में हमला हुआ और सबसे बड़ा 26/11 26/11 वाला जो मुंबई हमला था उसमें भी इसका नाम पाया गया। ठीक, अब यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें तो दुनिया में ये मैत्रीपूर्ण संबंधों को डेवलप करने की कोशिश करती है। इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका मुख्यालय है। इसके सदस्य टोटल 15 हैं। 15 में से 5 हैं स्थायी और 10 हैं अस्थायी। भारत दस, दस अस्थायी में नहीं है, ना ही स्थायी में है। स्थायी कौन है? तो यूएसए, रूस, फ्रांस, चीन और यूके, ये स्थायी सदस्य हैं। 10 अस्थायी के 2 साल का कार्यकाल होता है। अभी दिसंबर जो गया है ना, उसी वहां पे भारत मेंबर था, लेकिन अब भारत का कार्यकाल खत्म हो चुका है। आगे बात करेंगे दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन। तो दिवस से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है, भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो भारतीय सेना दिवस हम 15 जनवरी को ऑब्जर्व करते हैं। क्यों? क्योंकि जो करियप्पा साहब थे ना, उनको इसी दिन भारतीय सेना की बागडोर दी गई थी। तो ध्यान रखिएगा, इसीलिए हम 15 जनवरी को ऑब्जर्व करते हैं इंडियन आर्मी डे। यहाँ पर जनवरी के पूरे जो मंथ जो अभी तक हमने इंपॉर्टेंट डेज पढ़े हैं उनको रिवाइज करते हैं। जैसे कि जनवरी में हमने वैश्विक परिवार दिवस पढ़ा नए साल के उपलक्ष्य में 1 जनवरी को। विश्व ब्रेल दिवस पढ़ा, जो आ, मतलब आपको पता होगा लुइस ब्रेल हैं, उन्होंने जो कम दिखता है, जिनको आंखों से डिसेबल्ड होते हैं, उनके लिए उन्होंने एक सिस्टम बनाया जिससे वो पढ़ लिख सकें। तो 4 जनवरी को हमने ऑब्जर्व किया। युद्ध अनाथ का विश्व दिवस हमने 6 जनवरी, मतलब जो बच्चे अपने माता पिता से को इसलिए खो चुके हैं क्योंकि युद्ध हो रहा था उनके यहाँ पर, उनके यहाँ पर दिक्कतें चल रही थी जिसकी वजह से उनके माता पिता अब नहीं रहे, तो उनका दिवस ये 6 जनवरी होता है। यूनाइटेड नेशन के द्वारा इसको ऑब्जर्व किया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस, जिसको एनआरआई दिवस हम कहते हैं, 9 जनवरी को ऑब्जर्व होता, ऑब्जर्व हुआ। साथ साथ विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को ऑब्जर्व किया। लाल बहादुर शास्त्री जी की पुण्यतिथि, सेकंड हमारे ये प्राइम मिनिस्टर हैं, 11 जनवरी को इनकी पुण्यतिथि होती है। इनकी जो डेथ हो गई थी कहां पर? ताशकंद, उज्बेकिस्तान की कैपिटल में। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को ऑब्जर्व होता है और भारतीय सेना हमने पढ़ लिया 15 जनवरी को ऑब्जर्व होता है। तो उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी और इंफॉर्मेटिव लगी है तो आपसे अनुरोध करूंगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।